हेलो स्टूडेंट्स, आज हम वीडियो में देखने वाले हैं लाइट के बारे में introduction, waves and types of waves, reflection and their types. सबसे पहले अगर बात कर रहे हैं लाइट के बारे में, तो लाइट को फिजिक्स के स्पेशल ब्रांच में पढ़ा जाता है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिक्स। अब ऑप्टिक्स को दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है हमने, ray optics and wave optics. Ray optics को कई बार ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स भी बोला जाता है। इसमें हम लाइट को रे की तरह ट्रीट करके सारे फिनोमेनन को एक्सप्लेन करते हैं और वेव ऑप्टिक्स में फिनोमेना को वेव की तरह ट्रीट करके हम एक्सप्लेन करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए लाइट के बारे में, तो लाइट हमारा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है और जिसको नॉन मैकेनिकल वेव भी बोला जाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कहने का मतलब होता है एक ऐसा वेव जिसमें क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड को बी से रिप्रेजेंट करते हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड को ई से। तो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है एक दूसरे के परपेंडिकुलर होता है और साथ साथ ये हमारा क्या है, direction of propagation of light है। दैट मीन्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर भी होते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं, जैसा कि आप ये इस थ्री डायमेंशनल मॉडल में देख पाओगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो लाइट जो होता है डुअल नेचर को एग्जिबिट करता है, दैट मीन्स शो करता है। एक हो गया पार्टिकल नेचर, तो पार्टिकल नेचर के हेल्प से हम जो कुछ फेनोमेना को एक्सप्लेन करते हैं वो है हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और कॉम्पटन इफेक्ट। वही अगर हम वेव नेचर की अगर बात करें तो हम इंटरफेरेंस हो गया, डिफ्रैक्शन हो गया, पोलराइजेशन हो गया, इनको हम एक्सप्लेन कर पाते हैं वेव नेचर के थ्रू। यहाँ पे कॉमन अगर बात कर ले तो लाइट का स्पीड जो होता है three into ten to the power eight metre per second होता है, जो जनरली सेम ही रहता है वैक्यूम और एयर में। वैक्यूम में इतना ही होता है, लेकिन एयर में थोड़ा सा कम होता है, बट न्यूमेरिकल पर्पस के लिए हम इतना इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें, लाइट का प्रॉपर्टी होता है कि वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है और इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट। अगर कोई लाइट रे, लाइट जो है अगर स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है तो उसको रे भी बोला जाता है, और बहुत सारे रे अगर एक साथ अगर ट्रेवल करता है दैट में करते ही हैं तो इनको बोला जाता है बीम, बीम ऑफ लाइट। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं वेव क्या होता है। वेव एक तरीके का डिस्टर्बेंस होता है जो एक, एक जगह से दूसरे जगह तक मूव करता है, जिसमें ट्रांसफ़र ऑफ एनर्जी होता है। जनरली स्टेशनरी वेव की अगर बात करें तो उसमें मोमेंटम और साथ साथ एनर्जी का ट्रांसफ़र नहीं होता है, लेकिन अगर यहाँ पे जनरल अगर बात करें तो जो waves होते हैं एक तरीके के डिस्टर्बेंस होते हैं और उसमें जो एनर्जी होता है वो ट्रांसफ़र होता है, साथ साथ जो पार्टिकल्स होते हैं वो मूव करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें सम कैरेक्टरिस्टिक की अगर बात करते हैं तो जो भी हमारा वेव होता है उसके पास स्पीड होता है, वेवलेंथ होता है, फ्रिक्वेंसी होता है, साथ साथ एम्पलीट्यूड होता है। यहाँ पे वेव के बारे में थोड़ा सा क्लासिफिकेशन देखेंगे। वेव की अगर बात करें तो जनरली हम लोग यहाँ पे दो तरीके के वेव पढ़ने वाले हैं। एक तो हमारे पास हो गया Longitudinal wave, दूसरा हो गया Transverse wave. जैसे यहाँ पे ये वाला जो हमारा wave है, ये हमारा Transverse wave है। यहाँ पे अगर Longitudinal wave की अगर बात करें तो इसमें हम देख पाएँगे अगर जैसे ही आप पे किस स्प्रिंग को खींचते हैं वो क्या होता है, आगे पीछे होते होते आगे की तरफ बढ़ता है। That means एक बार इधर भागेगा फिर वापस इधर आएगा, लेकिन पूरा जो रहेगा wave हमारा इधर ही भागेगा। तो इस तरीके को हम Longitudinal wave बोलते हैं। लेकिन Transverse wave की अगर बात करें तो ये रहा हमारा मीन wave हमारा इधर भाग रहा है, wave का मोशन इधर है, लेकिन पार्टिकल जो है हमारा ऊपर नीचे कर रहा है, ऊपर नीचे सर वाइब्रेट कर रहा है, मूव कर रहा है। तो इस तरीके का अगर हमारे पास क्लासिफिकेशन देखने को मिला है तो इसको हम Transverse wave बोलेंगे। यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जो भी हमारा पार्टिकल है क्या हो रहा है, एक बार ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है अपने मीन पोजीशन में, फिर मीन पोजीशन से नीचे जा रहा है, तो ऊपर नीचे हो रहा है। जो भी हमारा direction of movement of wave है, जस्ट इसके परपेंडिकुलरली हमारा क्या कर रहा है, जो भी हमारा wave है वो ऊपर नीचे कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है। तो इस तरीके के wave को हम ट्रांसवर्स बोलेंगे। वाइल अगर हमारा जिस डायरेक्शन ऑफ मोशन के डायरेक्शन में ही अगर हमारा ऑसिलेशन हो रहा है तो वैसे wave को हम Longitudinal wave बोलेंगे। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे निकल कर के आता है कि किस तरीके से हम वेवलेंथ को मेज़र करेंगे। तो यहीं पे मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। अगर Transverse wave की अगर बात करें तो ये हमारा पोजीशन जो रहता है ऊपर वाला हमारा क्या कहलाता है, क्रेस्ट पोजीशन कहलाता है, ये हमारा क्रेस्ट। और जो नीचे वाला पोजीशन होता है ये ट्रॉ पोजीशन कहलाता है, जो यहाँ पे आप मार्किंग पहले से हो रखा है आप देख पाओगे। तो जो कंजिक्यूटिव क्रेस्ट होते हैं या कंजिक्यूटिव ट्रॉ होते हैं उनके बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को हम वेवलेंथ बोलते हैं। तो जो Transverse wave होता है उसमें हम क्लियरली मेज़र कर पाते हैं। लेकिन अब यहाँ पे निकल के आता है हमारे पास Longitudinal wave, इसमें तो कोई क्रेस्ट और कोई ट्रॉ का फॉर्मेशन ही नहीं हो रहा इसमें, नो क्रेस्ट नो ट्रॉ। तो हम कैसे इसमें मेज़र करेंगे कि हमारे पास वेवलेंथ इतना होगा? तो इसमें याद कर लेना है कि दो कंजिक्यूटिव कंप्रेशन या दो कंजिक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच के डिस्टेंस को मेज़र कर लिया जाता है, जो कि वेवलेंथ के बराबर होता है। यहाँ पे देख पाओगे क्या किया गया, एक कंप्रेशन हमारे यहाँ पे, दूसरा कंप्रेशन यहाँ पे, दोनों कंप्रेशन के बीच के डिस्टेंस को मेज़र कर लिया गया, वही हमारा वेवलेंथ के बराबर हो जाएगा। जैसे कंप्रेशन की बात करें तो आप देख पाओ रहे हो काफ़ी ज़्यादा डेंस है, रेयरफैक्शन है, फिर कंप्रेशन है, फिर रेयरफैक्शन है। तो यहाँ पे अगर बात करें दो कंजिक्यूटिव, ये हमारा रहा कंप्रेशन, ये रहा कंप्रेशन, ये रहा कंप्रेशन, ये रहा हमारा रेयरफैक्शन, ये रहा हमारा रेयरफैक्शन। तो दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच के डिस्टेंस को भी लैम्डा बोलेंगे और दो हमारे पास कंप्रेशन के बीच के डिस्टेंस को भी लैम्डा that is wavelength हम बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं। क्लासिफिकेशन की अगर बात करें तो हमारे पास वेव का क्लासिफिकेशन कुछ इस तरीके का होता है, मैकेनिकल waves और non mechanical waves. Mechanical waves की अगर बात करें तो इनको मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, तभी ये ट्रेवल कर पाएंगे। अगर मटेरियल मीडियम नहीं है तो ये ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। That means अगर वैक्यूम होगा तो मैकेनिकल waves उसमें ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। लेकिन नॉन मैकेनिकल wave की अगर बात करें तो उनको मीडियम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मटेरियल मीडियम है या नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये वैक्यूम में भी ट्रेवल करते हैं। अगर मीडियम है तब तो कोई बात ही नहीं, तब भी ट्रेवल करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं मैकेनिकल wave का फर्दर क्लासिफिकेशन होता है। एक तो होता है वाइब्रेशन ऑफ पार्टिकल के बेसिस पे, दूसरा होता है एनर्जी ट्रांसफ़र के बेसिस पे। तो वाइब्रेशन ऑफ पार्टिकल के बेसिस पे हमने ऊपर में देखा ट्रांसवर्स और Longitudinal. Transverse wave की अगर हम बात करें तो इसमें होता है कि जो भी पार्टिकल, जो भी हमारा वेव का डायरेक्शन अगर इस डायरेक्शन में, तो पार्टिकल हमारा ऊपर नीचे क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा। लेकिन Longitudinal wave में ऐसा होता है कि अगर डायरेक्शन ऑफ wave हमारा इस डायरेक्शन में, तो पार्टिकल भी हमारे इसी डायरेक्शन में क्या करेंगे, ऑसिलेट करेंगे। That means अपने मीन पोजीशन से अप एंड डाउन होते हुए नजर आएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे एनर्जी के बेसिस पे जो क्लासिफिकेशन किया गया है, इसमें हमारे पास दो waves होते हैं। एक होता है प्रोग्रेसिव wave, दूसरा होता है हमारे पास स्टैंडिंग wave. प्रोग्रेसिव wave में इतना याद रख लेना है कि क्या होता है, प्रोग्रेस से बन के रखा है। That means इसमें क्या होगा, जो भी हमारा वेव है आगे मूव करता जाएगा कंटिन्यूसली। लेकिन स्टैंडिंग wave मतलब क्या, स्टेशनरी है, जो मूव नहीं कर रहा। तो इस चीज़ का यहाँ पे शॉर्ट में लिखा हुआ है, स्टैंडिंग wave होते हैं जिनमें एनर्जी और मोमेंटम का ट्रांसफ़र नहीं होता है, लेकिन जो प्रोग्रेसिव wave होते हैं इसमें एनर्जी और मोमेंटम का ट्रांसफ़र होता है। तो इतना याद रख लेना है, खासकर वाइब्रेशन के बेस पे जो क्लासिफिकेशन कर रखा है हमने, इसको तो अच्छे तरीके से याद करना ही करना है। आगे बढ़ते हैं, स्पीड ऑफ LIGHT को देखते हैं। स्पीड ऑफ LIGHT जो होता है उसके लिए फार्मूला हम इतना इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे सी की अगर बात करें तो स्पीड ऑफ LIGHT को ये रिप्रेजेंट करता है, और स्पीड ऑफ LIGHT की अगर बात करें तो वो फिक्स होता है, चाहे किसी भी कलर का LIGHT अगर हो, हमारे पास रेड कलर का अगर LIGHT हो या ब्लू कलर का LIGHT हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सारे कलर्स के LIGHT इक्वल होते हैं। लेकिन अगर कोई वो दूसरे मीडियम में अगर ट्रेवल करता है तो उसका LIGHT का स्पीड जो होता है वो स्लो डाउन हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, with increase in frequency decrease, अगर हम फ्रिक्वेंसी सिंपली अगर इंक्रीज़ कराएंगे तो जो भी हमारा वेवलेंथ है वो हमारा डिक्रीज़ कर लेगा। जैसे सिंपल, अ, हमने सपोज कर लेते हैं कि हम सी का वैल्यू जो है ट्वेंटी लेंगे, तो वेवलेंथ को हम एक ऐसे लिख सकते हैं फोर इंटू फाइव लिख सकते हैं, और एक और बार ट्वेंटी है तो हम क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू फोर लिख सकते हैं।
ट्वेंटी है तो एक बार और हम लिख सकते हैं टू इंटू टेन लिख सकते हैं। तो यहाँ से क्लियरली देखने को मिल रहा है, अगर कोई भी अगर wave है हमारे पास और उनका स्पीड अगर सेम है, इसका ये मतलब नहीं है कि उनका वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी दोनों मैच करेगा। हो सकता है उनका वेवलेंथ अलग हो, उनका फ्रीक्वेंसी अलग हो, जैसा कि आप यहाँ पे इस एग्जांपल पे देख पाओगे। दूसरा गौर करने वाली बात यह है कि अगर हम यहाँ से फोर था, ये हमारा वेवलेंथ है, ये फोर था, अब इसको बढ़ा करके हमने फाइव कर दिया, तो एक चीज़ गौर करने को ये मिलता है कि जो भी हमारा फ्रीक्वेंसी था पहले पाँच था, अब हमारा फ्रीक्वेंसी चार हो गया। That means frequency जो भी हमारा डाउन जा रहा है, तो एक अगर बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, तो इसीलिए वाइस वर्सा यहाँ पे लिख रखा है मैंने। That means अगर फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगा तो वेवलेंथ घटेगा, वेवलेंथ अगर बढ़ेगा तो फ्रीक्वेंसी घटेगा। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है वेवलेंथ। वेवलेंथ की अगर बात करें तो कंसेक्यूटिव क्रेस्ट और ट्रॉ के बीच के डिस्टेंस को हम वेवलेंथ बोलते हैं, या कंप्रेशन, कंसेक्यूटिव कंप्रेशन और रेयरफैक्शन वाला जो गैप होता है उसको हम बोलते हैं वेवलेंथ, जो ऊपर में हमने देखा। जनरली जो होता है वेवलेंथ को हम नैनोमीटर में मेज़र करते हैं क्यों, क्योंकि ये काफ़ी छोटा डिस्टेंस होता है। तो ये रहा हमारे पास क्रेस्ट, ये रहा क्रेस्ट, ये क्रेस्ट के बीच के डिस्टेंस को हम वेवलेंथ बोलते हैं। यहाँ पे ये वाला जो नीचे वाला पॉइंट होता है ये कहलाता है हमारा ट्रॉ। तो इनके बीच के भी डिस्टेंस को हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं और लैम्डा का मतलब होता है वेवलेंथ। नेक्स्ट हमारे पास एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड की जब हम बात करते हैं तो ये हमारा हो गया मीन पोजीशन। कोई भी हमारे पास अगर wave है तो इसी से हम देखेंगे कि कितना ऊपर हमारा पार्टिकल जा रहा है, wave में जो हो रहा है कितने ऊपर हमारे वाइब्रेशन जा रहे हैं मीन पोजीशन से और कितने नीचे आ रहे हैं। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो हमारा पॉजिटिव है, मैक्सिमम डिस्प्लेस हो रहा है, ये जो हमारा wave है मीन पोजीशन से कितना ऊपर या कितना नीचे जा रहा है, इसी को हम बोलते हैं एम्पलीट्यूड। तो इसलिए मैंने लिख रखा है maximum displacement of wave from mean position. तो यहाँ पे अगर बात करें तो जो भी हमारा इस साइड में ये हमारा मीन है, that means zero है, तो जीरो से ए डिस्टेंस ऊपर जाएगा तो प्लस ए मैक्स है, अगर नीचे आएगा तो माइनस ए मैक्स है। तो हमारा जो भी डिस्प्लेसमेंट है वो पॉजिटिव और नेगेटिव डायरेक्शन में हो हो रखा है। तो कई बार आपको ग्राफ में ये चीज़ रिप्रेजेंट किया हुआ दिख जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी की अगर बात करें तो कोई एक wave जो है एक सेकंड में कितने साइकिल को कंप्लीट करता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। दूसरा हमारे पास फॉर्मूला था फ्रिक्वेंसी का F is equal to one upon T. Frequency को स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके एसआई यूनिट की अगर बात करें तो इसका एसआई यूनिट जो होता है हर्ट्ज, जिसको एच जेड से रिप्रेजेंट करता है या फिर सेकेंड इनवर्स होता है, दोनों ही फ्रीक्वेंसी का एसआई यूनिट होता है।
दूसरा होता है फ्रिक्वेंसी का मतलब समझिएगा, एक साइकिल का कंप्लीटेशन, एक साइकिल कंप्लीट करता है अगर कोई वेव तो वही हमारा देख लेते हैं। अगर सपोज कर लेते हैं यहाँ से हमारा चलते हैं, ये हमारे पास पॉइंट पी हो गया, ये हमारे पास पॉइंट क्यू, ये हमारे पास पॉइंट आर. तो अगर हम पॉइंट पी से अगर यहाँ से होते हुए पॉइंट क्यू तक पहुँचेंगे तो ये हमारा हाफ साइकिल कहलाएगा। इसी तरीके से क्यू से अगर हम आर तक जाएँगे तो ये हमारा हाफ साइकिल कहलाएगा। अगर मैं बोलता हूँ आर को पकड़े और क्या करें उल्टा करके हम इस तरीके से कर देंगे तो आपको दिखे है कि एक साइकिल, साइकिल कहने का मतलब हमेशा नहीं कि एकदम सर्कुलर ही होगा, एक कंप्लीट क्लोज्ड फिगर बन रहा है। तो एक क्रेस्ट वाला पोर्शन और एक ट्रॉ वाला पोर्शन जो होता है उसको अगर कंबाइन करते हैं तो एक साइकिल का फॉर्मेशन होता है। तो इस तरीके का साइकिल एक सेकेंड में कोई अगर वेव है हमारे पास कितना कंप्लीट करता है वही हमको फ्रीक्वेंसी बताता है। सपोज कर लेते हैं कि अगर मैं बोलता हूँ कि अगर कोई वेव है हमारे पास वो एक सेकंड में 200 साइकिल्स साइकिल्स कंप्लीट करता है तो इसका फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा, बस यही हो जाएगा, क्योंकि एक सेकंड में कितना साइकिल कंप्लीट साइकिल का फॉर्मेशन अगर कोई वेव कर रहा है वही हमारा फ्रीक्वेंसी कहलाता है। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। अगर बोला जाए कि 200 वेव है हमारे पास तो उसमें पूछ लिए जाएँगे कितने क्रेस्ट और कितने ट्रॉ बन रहे हैं। तो अगर मैं बोलूँ आपसे कि ये हमारे पास मीन पोजीशन है और हमारे पास इस तरीके का वेव है, तो यहाँ पे अगर देखोगे तो हमारे पास दो क्रेस्ट बन रहे हैं और एक ट्रॉ बन रहा है। हमारे पास कितने साइकिल है, मैं थोड़ा सा इसको एक्सपेंड कर देता हूँ इवन नंबर में। तो इवन नंबर में अगर आ गया तो देख पाओगे हमारे पास दो कंप्लीट साइकिल का फॉर्मेशन हो रहा है, P Q R S T. P से आर तक की अगर बात करूँ तो एक कंप्लीट साइकिल का फॉर्मेशन और आर से टी तक एक कंप्लीट साइकिल का फॉर्मेशन। तो दो कंप्लीट साइकिल की अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास कितने क्रेस्ट हैं, दो क्रेस्ट है और दो ट्रॉ है हमारे पास। तो इसी तरीके से याद रख लेना कि अगर हमारे अगर फ्रीक्वेंसी बोला गया कि 200 हर्ट्ज है या 200 सेकेंड इनवर्स है, दैट मीन्स जो भी हमारा वेव होगा एक सेकेंड में 200 कंप्लीट साइकिल का फॉर्मेशन कर रहा होगा। इसका मतलब है कि 200 क्रेस्ट होंगे उसके पास, 200 ट्रॉ होंगे। देखते हैं यहाँ पे Reflection. Reflection का मतलब होता है bouncing back of light in the same medium. That means जिस मीडियम से लाइट हमारा आता है उसी मीडियम में अगर किसी चीज़ से टकराने के बाद लौट जाए तो उस फिनोमेना को Reflection बोलेंगे। यहाँ पे आप रे डायग्राम थोड़ा देख पाओगे। पॉइंट ये जो रे दिखाया गया ये हमारा इंसिडेंट रे है, ये हमारा नॉर्मल, ये हमारा रिफ्लेक्टेड रे। अब यहाँ पे अगर बात करें तो ये हमारा कहलाता है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस।
लॉ ऑफ Reflection की अगर बात करें तो लॉ ऑफ Reflection बोलता है, पहला लॉ तो यही हो जाता है हमारा कि एंगल आई जो होता है एंगल आर के बराबर होता है। एंगल आई की अगर बात करें तो इसको बोला जाता है incident angle, incident angle. Next यहाँ पे बात करें तो एंगल आर को बोला जाता है रिफ्लेक्टेड एंगल या एंगल ऑफ Reflection. नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, नेक्स्ट जो हमारा लॉ है लॉ ऑफ Reflection के अंदर बोलता है कि जो भी हमारा इंसिडेंट रे है, नॉर्मल है और रिफ्लेक्टेड रे है, ये तीनों किसी सरफेस पे एक ही पॉइंट पे एक ही प्लेन में पड़ते हैं। तो ये सही है ना कि हमारा एक ही प्लेन होना चाहिए, एक ही प्लेन में एक ही पॉइंट पे तीनों जो हमारा पॉइंट है वो एक दूसरे से कनेक्ट कर रहा है। ऐसा थोड़ी है कि हमारा इंसिडेंट रे यहाँ पे आएगा, Reflection यहाँ से होगा, ऐसा नहीं हो सकता। एक ही पॉइंट पे, that means जो भी हमारा इंसिडेंट रे है, नॉर्मल है और रिफ्लेक्टेड रे है, ये एक ही point that is point of incidence पे आकर के एक दूसरे को मीट करेगा। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं types of Reflection. Types of Reflection की अगर बात करें तो हमारे पास दो तरीके का टाइप ऑफ Reflection है। एक है हमारे पास रेगुलर Reflection, दूसरा है हमारे पास इरेगुलर Reflection, जिसको हम डिफ्यूज Reflection भी बोलते हैं। रेगुलर Reflection की अगर बात करें तो ये क्या होता है, हाईली पॉलिश सरफेस पे होता है और यहाँ पे जितने भी हमारे पास इंसिडेंट रे हो गए, ये हमारे पास सारे इंसिडेंट रे हो गए और ये हमारे पास रिफ्लेक्टेड रे हो गए। तो इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे जो होते हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। सारे इंसिडेंट रे इंसिडेंट रेज के पैरेलल होते हैं और यहाँ पे सारे देख पाओगे पैरेलल जो रे होते हैं सारे एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। लेकिन इरेगुलर Reflection की अगर बात करें या डिफ्यूज Reflection की, तो ये क्या होता है, रफ सरफेस पे होता है। ये इस चीज़ को खास ध्यान रखना है। और दूसरा चीज़ की अगर बात करें तो ये बहुत कॉमन है कि जो भी हमारा इंसिडेंट रे होता है वो एक दूसरे के पैरेलल होते हैं, लेकिन जो रिफ्लेक्टेड रे होते हैं वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं होते, वो इंटरसेक्ट करते हुए नज़र आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट है जिसको आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि लॉ ऑफ Reflection जो होता है सारे सरफेस पे वैलिड होता है, चाहे वो रफ सरफेस हो या फिर स्मूथ सरफेस हो।